कुछ दिनों पहले मैंने introduction पर एक video upload किया जहां मैंने आपको short में बताया कि आप अपना intro कैसे दे लेकिन आज के इस video में हम सीखेंगे कि कैसे अलग अलग तरीके से आप अपना intro दे सकते हैं यानि आप कैसे अलग अलग sentences को इस्तिमाल कर सकते हैं सबसे पहले आप करेंगे greetings यानि आप कहेंगे good morning sir firstly thank you for giving me this opportunity to introduce myself और greetings के बाद आप बताएंगे full name आप अपना full name इस तरीके से बता सकते हैं आप कह सकते हैं my name is आलम यानि my name is के बाद आप अपना नाम लिखें या फिर आप ये कह सकते हैं आइम आलम आप ये भी कह सकते हैं my full name is आलम आप ये भी कह सकते हैं you can call me आलम everyone calls me आलम या informal way में myself आलम भी बोला जाता है इन में से जो सबसे ज़्यादा common है वो है my name is नेम के बाद आपको बताना पड़ेगा age यानि उम्र और आप अपनी उम्र को ऐसे बता सकते हैं आप कहेंगे I am 25 years old यहां मैंने अपने sentence में बोला 25 तो यहां 25 के जगा पर आप वो नमबर बोलें जो आपका है यानि अगर अब 20 साल के हैं तो आप कहिए I am 20 years old या आप ये कह सकते हैं I am over 20 यानि मैं 20 साल से उपर का हूँ या आप ये कह सकते हैं I am almost 20 मतलब मैं लगबग 20 साल का हूँ I am nearly 20 यानि करीब करीब मैं 20 साल का हूँ I am around your age मैं तकरीबान आपके उम्र का हूँ तो आप इतने तरीके से अपने उम्र को बता सकते हैं इन में से जो सबसे ज़्यादा common है वो है I am 25 years old जो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है एज के बाद आप बताएंगे place यानि जगा का नाम और जगा का नाम बताने के लिए आप इन में से कोई एक बोल सकते हैं आप कह सकते हैं I am from India यहाँ मैं आपको बताते हूँ कि country के नाम से पहले अगर आप city का नाम भी बताना चाहते हैं तो आप ऐसे बोलें I am from India यानि सबसे पहले आप लिखे city का नाम उसके बाद आपको कॉमा देना पड़ेगा फिर आप लिखे country का नाम आप यह भी कह सकते हैं आप I am करके भी बोल सकते हैं लेकिन उसके आगे बताना पड़ेगा आपको nationality यानि आप कहेंगे I am Indian या फिर आप यह कह सकते हैं इन में से जो सबसे ज़्यादा common है वो है I am from जो कि मैंने यहाँ पर एक नंबर पर लिखा हुआ है फ्लेज के बाद आप बताएंगे education और आप अपना education ऐसे बताएं आप कहें I am a student at उसके बाद आप दे अपने school या college का नाम या फिर आप ऐसे बता सकते हैं I study at Davy Inter College यानि आप कहें I study at उसके बाद आप अपना college का नाम दे दे या फिर आप ऐसे भी बता सकते हैं I study accounting या advertising या arts, biography, economics, history, marketing, journalism, philosophy अगर आप इन में से कोई कर रहे हैं तो आप इन में से कोई एक बोलें अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं और आपकी पढ़ाई complete नहीं हुई है तो आप कहेंगे I am pursuing उसके बाद आप बताएंगे कि अभी आप क्या पढ़ाई कर रहे हैं जैसे I am pursuing a BA final year या I am pursuing a BA first year या second year Education बताने के लिए ये भी एक तरीका है आप कह सकते हैं I am graduate या I am post graduate I graduate from Lucknow University Education के बाद आप बताएंगे experience कि आपने कहीं काम किया है या नहीं अगर किया है तो आपका experience क्या है आप अपना experience ऐसे बता सकते हैं I work for ETA as an engineer ETA जो कि एक company का नाम है यहाँ पर आप उस company का नाम लिखे जिसमें आप काम किये हुए हैं आप ऐसे भी कह सकते हैं I work in a private limited company I used to work as an engineer at Delhi I have been working in Delhi for 4 years अगर आप retired हो चुके हैं तो आप कहें I am retired अगर आपके पास कोई job नहीं है या job के बाहर है तो आप कह सकते हैं I am out of work अगर आपको यह कहना हो कि आप किसी job के तलास में हैं तो आप कहेंगे I am looking for a job experience के बाद आप बताएंगे अपनी family के बारे में यानि आप कहेंगे coming to the family details My father is a government school teacher in Delhi My mother is a housemaker इनके अलवा अगर आप और details देना चाहते हैं तो आप ऐसे दें आप कह सकते हैं There are five people in my family या मैंने अपने sentence बोला five लेकिन आपके family में जितने लोग हैं आप उतना ही बोलें या फिर आप ऐसे कह सकते हैं There are three of us in my family या आप ये कह सकते हैं I live with my family अगर आपका कोई भाई भाहन नहीं है तो आप कह सकते हैं I don't have any siblings अगर आपके पास भाई भाहन है तो आप ऐसे बोलें I have two brothers and three sisters Family के बाद आप बताएंगे hobbies यानि आपका सौक क्या है और आप अपना hobbies ऐसे बता सकते हैं One of my hobbies is Reading, Painting, Drawing, Playing Computer Game, Suffering Internet, Collecting Stumps of Coin, Going to the Cinema, Playing with Friends, Chatting with Best Friends, Listening to Music, Shopping, Singing, Dancing, Hiking, Traveling यानि जो आपका hobbies है आप उसे बताएं जैसा कि मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है My hobbies are Listening Music and Watching Movie Hobby के बाद आप बताएंगे Strength और आप अपने Strength को ऐसे बता सकते हैं आप कह सकते हैं I am Honest I am Respectful यानि मैं सब है इनसान हूँ I am Passant यानि मैं सबरमंद इनसान हूँ Passant का एक मतलब मरीज भी होता है लेकिन यहाँ Passant का मतलब है सबरमंद I am Flexible यानि मैं सकत इनसान नहीं हूँ अब यह कह सकते हैं I am Creative या I am Determined या I am Action Oriented यह आपका Strength है जिसे आप अपने ताकत में यानि Strength में बता सकते हैं Strength को आप बताए जाता है Weakness और आप अपने Weakness में कह सकते हैं I am Sai यानि मैं सरमीला हूँ Not Adapt at Public Speaking या फिर आप यह कह सकते हैं I am Not Comfortable Taking Risk या फिर आप यह कह सकते हैं I take on too much responsibility या फिर आप यह कह सकते हैं I trust others easily या I can't say no when someone asks for help यानि जब कोई मुझसे मदद मागता है तो मैं नहीं नहीं कह पाता हूँ यहाँ गोल में आप Short Time और Long Time Goal बताएंगे जैसे My Short Time Goal is I get a job in a reputed company My Long Time Goal is a good position in our company तो यहाँ आपने देखा कि पहले मैंने अपना Short Time Goal बताया उसके बाद मैंने अपना Long Time Goal बताया और फिर आखिर में आप कहेंगे That's All About Me Sir और इस तरीके से आपने एक शांदार introduction दिया